श्रतीज गर्टी सियम और ग्रहम मंतरी विजज शर्मा ने आइनेस 24-7 से खास बात चीत की है कब वर्धा में बाहरी लोगों को बसाने और उनके नाम मतदाता सूची में जोड़ने कि मामली में ग्रहमं मंत्री विजर शर्मा ने कहा है कि ऐसे लोगों के नाम मतदाता सूची में जोड़े गए हैं जिनें B.L.O. और गाउं की जंता तक नहीं जानती हैं इस मामली में जहांच की जा रही है वहीं पूर्व सिया भूपेश बखेल के राजनान गाउं लोग सभा से चुनाव रणने कोले का विजर शर्मा ने कटाक्ष किया सभा चुनाव को लेकर भाजपा पूरी तैयारियों के साथ जूटी हुई है हमारे साथ अभी उप मुख्य मंत्री और ग्रहिम मंत्री विजर सर्मा हम सिधे उनसे जूल लेते हैं यह बड़ा आरोप लगाते थे आप लोग जब कबरदा विधान सभा चुनाओ के दरान कि वहां पर बड़ी संख्या में रोहिंग्या मुसल्मानों को बसाया गया है अभी भी कुछ पोस्टर लगाए गया है मुसल्मानों के कुछ क्या पूरा मामले क्या खोज रहे उन्हे देखिये आरोप तब ही था और अब तो खोज जारी है रोहिंग्या वागएर यह बाहरी लोग उसे हैं ऐसे लोग हैं जिनको गाव़ाले भी निजानते गाववानों नहीं लिक्कर दिया हैं ऐसे लोग हैं जिनको बील लओ भी निजानते बूत लेवल के जो ऑफिसर होते हैं वह भी नहीं जानते हैं मुकौन लेकिन मदाता सूची में नाम जुड़ा है अंतिम प्रकाशन से पहले तक दावापती तक वो नाम नहीं थे लेकिन उसके बज़ो गया है तो यह चमतकार कैसे हुआ है इस पर भी कंप्लेंट तब से अने गाउं में हुए है यह कंप्लें करने मुसलमान होंगे जो कवरदे में इस प्रकार के मदाता सूची में जिनके नाम जुड़े मुसलों की संख्या भी जादा है उसमें और अने लोगों की संख्या है अने लोग वी उसमें जुड़े हूए है किसी ने अनुसान साट किया होगा तब नाम जुड़े हूँ गे मैं वही तो कह रहा हूं हो सकता कहां से है बीलो के पास आभी दन देकर हो सकता है गावाले जिसको जानते हैं उसका बात बताएंगी कहाँ यह गाव में रहने वाले उनका हो सकता है अगर दोनों ने लिखित में कहा है है अने गाओं के लिए कि हम नहीं जानते तो वो कौन है कि नरह होना हो चाहिए फाइयर कर रहें क्योंकि पुलिस में पोस्टर लगाया उनकी खोज बिंद कर रहे हैं हाँ खोज तू रहें ना मिलें और कुछ नहोगा तो मैं सोचता हूँ कारवाई में तेजी दिखाएगी दिखाएगी कामरा मैं मलकी सिंह के साथ मनोज नायक आने स्टॉटपॉर इन स्टुटॉट इन्टॉट में रैपूर